हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है INDIA INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया फॉल्ट। देख सकते हैं हमारे पास एक एलजी का पीसीबी है। इस पीसीबी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके भी बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। दोस्तों ये जो पीसीबी लेके आया हूँ ये हमारा चौदह इंच का एक पीसीबी है। लेकिन दोस्तों आज जो फॉल्ट दिखाऊंगा वो फॉल्ट ज़्यादातर सभी एलजी पीसीबी पे देखने को मिलता है। कभी-कभी ऐसा फॉल्ट मिल जाता है जो हमारा power indicator three time blinking करने के बाद PCB standby पे सेक्शन स्टैंड बाई होकर रह जाता है और हमारा पीसीबी स्टार्टिंग नहीं कर पाता है। लेकिन हमारा पावर सेक्शन सही रहता है या सभी वोल्टेज सही रहता है, लेकिन इस तीन बार ब्लिंकिंग करने के बाद हमारा एलईडी स्टैंड बाई मोड पे चला जाता है, पीसीबी भी बंद हो जाता है। इसीलिए मैं ये प्रॉब्लम को दिखाने के लिए ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। देखिए मैं पीसीबी को पावर देता हूँ। पावर देने के बाद हमारा इंडिकेटर जल गया है और जलने के बाद इसको मैं स्टैंड बाई से रिलीज करूँगा। देखिए मेरा रिलीज कर दिया, ये देखिए ब्लिंकिंग हो रहा है। ब्लिंकिंग होने के बाद ये फिर से स्टैंड बाई मोड पे चला जाता है। फिर ये वाला जो पीसीबी को मैं स्टैंड बाई से रिलीज करूँगा तो ये नहीं होगा। इसके बाद फिर से ये पावर कॉर्ड को ऑन ऑफ करना पड़ेगा। ये एलईडी जब तक नहीं बंद होगा तब तक ये पीसीबी फिर से स्टैंड बाई से रिलीज नहीं कर पाएगा। इसीलिए फिर भी फिर से एक बार टीवी को पावर दे दिया और पावर देने के बाद मैं फिर से एक बार स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ। देखिए, ये देखिए स्टैंड बाई ब्लिंकिंग हो रहा है और हमारा पीसीबी रनिंग नहीं हो पा रहा है। ये देखिए स्टैंड बाई हो गया है थ्री टाइम के बाद और हमारा पूरा पीसीबी बंद हो गया है। इसका जो प्रॉब्लम है दोस्तों, वो प्रॉब्लम दिखाने के लिए आपके पास ये वाला प्रॉब्लम आएगा तो आसानी से repair कर पाएंगे, इसीलिए ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। ये तो एलईडी ब्लिंकिंग के बारे में बताया तो आप लोगों को समझ में नहीं आया शायद क्यों ये वाला एलईडी शायद कैमरे का वजह से अप डाउन कर रहा है। इसीलिए मैं क्या करूँगा, इस पर एक हंड्रेड वाट लैम्प लगा लूँगा, जो हमारा one hundred ten volt twelve twelve twenty five volt जो होता है वो वाला सेक्शन पे जो हमारा ई एच टी को सप्लाई जाता है, ई एच टी सप्लाई पे मैं एक हंड्रेड वाट लैम्प लगा लेता हूँ। तो हमारा वोल्टेज अप डाउन करेगा तो पता चल जाएगा आप लोगों को। मैं लैम्प लगा, लगा के आप लोगों को दिखा देता हूँ। दोस्तों मैंने एक हंड्रेड वाट लैम्प लिया और इस पर कनेक्ट कर दिया और कनेक्ट करने के बाद कैसे प्रॉब्लम आ रहा है वो देखेंगे। इसीलिए मैं फिर से टीवी को पावर दूंगा और पावर देने के बाद देखिए हमारा हंड्रेड वाट लैम्प जल चुका है। मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर देता हूँ। देखिए एलईडी लैम्प का पावर थोड़ा सा बढ़ गया है और देखिए अप डाउन कर रहा है। देखिए और उसके बाद जब स्टैंड बाई हो जाएगा तो हमारा लैम्प ऐसा ही जल के रह जाएगा। इसके बाद क्या करेंगे, इसको फिर से पावर जो मीटर है, मीटर पे वोल्टेज चेक करेंगे तो अच्छी तरह से और भी पता चल जाएगा। इसलिए मैं 200 पे रेंज पे रख लिया हूँ और रेंज रेंज पे रखने के बाद मैं टीवी को फिर से पावर दे दिया और पावर देने के बाद इस पर स्टैंड बाई से रिलीज करेंगे। रिलीज करने के बाद वन जो टेन वोल्ट जो होता है उस पर चेक करते हैं। देखिए 110 वोल्ट और 98 वोल्ट, ऐसे ही वोल्टेज अप डाउन करने के बाद मेरा स्टैंड बाई जब हो गया सिस्टम तो हमारा 99 पे ये वोल्टेज रह गया है। उसके बाद एक चीज़ चेक करेंगे, जो हमारा ई पे जो वोल्टेज होता है वो वोल्टेज पहुंच रहा है कि नहीं। इसीलिए यही जो 99 वोल्ट जो इस पे रह गया है वही वोल्टेज को चेक करेंगे हमारा ई से। ई पे चेक करेंगे तो पता चल जाएगा। मेरा ग्राउंड मिसिंग हो रहा है और ये चेक करेंगे इस पे, देखिए 99 वोल्ट, मतलब हमारा ई को वोल्टेज पहुंच रहा है। उसके बाद और दो वोल्टेज होता है पावर सेक्शन से, वो वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। जैसे ये हमारा 9 वोल्ट दिख रहा है आप लोगों को, ये देखिए 9 वोल्ट, और हमारा जो वोल्टेज होता है साउंड सेक्शन के लिए वो वोल्ट, ठीक है। मैं 9 वोल्ट को चेक कर लेता हूँ, स्टैंड बाय पे कितना वोल्टेज रहता है। देखिए इस पर एक रेगुलेटर लगाया हुआ है, जो इनपुट होता है ये वाला इन लिखा हुआ है, ये इनपुट पे वोल्टेज कितना है 9.8। मैं टीवी को फिर से ऑफ बंद करूँगा, बंद करने के बाद फिर से पावर दूंगा और स्टैंड बाई पे जो 9 वोल्ट दिख रहा था, देखिए 9.10 वोल्ट हो गया है। जो 10 वोल्ट दिख रहा था मैं स्टैंड बाई से रिलीज कर दूँ। रिलीज करने के बाद इस पे वोल्टेज कितना दिखेगा, देखिए 10.1, 10.9, 10.10 वोल्ट, 10.8 तक हो रहा है। और स्टैंड बाई पे जब रहेगा 10 वोल्ट हो गया है। और ये जो 9 वोल्ट का जो फोर लेग का जो हमारा रेगुलेटर होता है, वो रेगुलेटर पे जो स्विचिंग होता है, पहला नंबर तो हमारा इनपुट हो गया है, दूसरा नंबर हमारा आउटपुट हो गया है, तीसरा नंबर ग्राउंड होता है, चौथा नंबर जो होता है हमारा स्विचिंग होता है। ये स्विचिंग पे हमारा 3.3 वोल्ट होना चाहिए। ये देखिए 3.3, इस पर कोई भी वोल्टेज नहीं है क्योंकि आईसी हमारा अब स्टैंड बाय मोड पे रह गया है। इसके बाद फिर से टीवी को बंद करेंगे, फिर से टीवी को स्टार्टिंग करेंगे। स्टार्टिंग करने के बाद इसको इसको स्टैंड बाय से फिर से रिलीज करेंगे। रिलीज करने के बाद ये जो 9 वोल्ट नहीं मिल रहा था, देखिए 9 वोल्ट मिल रहा है 8.9, और हमारा स्विचिंग का वोल्टेज भी मिलेगा, देखिए 3.1, 3.2 और ये जीरो हो गया। मतलब हमारा मेन आईसी से ही हमारा कुछ सिस्टम तो ख़राब हो गया है, इसीलिए ही मेन आईसी हमारा स्टैंड बाय कर दे रहा है और हमारा सिस्टम को पावर रेडी नहीं कर पा रहा है। लेकिन हमारा पावर सेक्शन तो ओके है, पावर सेक्शन से सभी वोल्टेज निकल रहा है। उसका जो स्टैंड बाय जो पावर बटन, पावर जो पॉइंट होता है, इस पे पावर एक पॉइंट होता है, वो पावर पॉइंट आके हमारा फोटो कपलर से ये वोल्टेज को कम कर दे रहा है। लेकिन ये आईसी क्यों कम कर रहा है, इसके लिए एक चीज़ देखना जरूरी है, क्योंकि हमारा हॉरिजॉन्टल ईएचटी नहीं ऑन हो पा रहा है, इसीलिए ये वाला प्रॉब्लम है। और मैं फिर से पावर को बंद करने, करने के बाद ये जो हमारा आउटपुट कॉयल होता है जो ईएचटी को रन करने के लिए, इसका वोल्टेज चेक करूंगा, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ये कॉयल भी ख़राब हो जाता है, ये ट्रांजिस्टर ख़राब हो जाता है, या हमारा ये आउटपुट ट्रांजिस्टर ही ख़राब हो जाता है। इसीलिए एक एक चीज़ को चेक करना है। मैं फिर से टीवी को पावर दूंगा और पावर देने के बाद देखेंगे ये जो हमारा आउटपुट कॉयल होता है, आउटपुट कॉयल पे कितना वोल्टेज है। ये जो रेजिस्टेंस दिया गया है, रेजिस्टेंस के बाद कितना वोल्टेज आ रहा है, देखिए 99.7 वोल्टेज दे रहा है, लेकिन इस पे 50 तक वोल्टेज होना चाहिए, जो 50 55 तक होना चाहिए वोल्टेज। लेकिन कभी-कभी किसी किसी पीसीबी पे जो हमारा 33 तक हमारा वोल्टेज आ जाएगा तो ये वाला कॉयल ऑन हो जाता है, लेकिन इस पे बहुत ज़्यादा वोल्टेज है, जो हमारा 92 93 दिख रहा है। वो वाला वोल्टेज क्यों ज़्यादा है, ये हॉरिजॉन्टल सेक्शन रन नहीं है, रनिंग नहीं है, इसीलिए ये वाला वोल्टेज ज़्यादा हो रहा है। मैं फिर से स्टैंड बाई को रिलीज करता हूँ। रिलीज करने के बाद इस पर वोल्टेज देखिए, ये देखिए वोल्टेज अप डाउन कर रहा है, 33 तक आ रहा है और फिर से वो 99 तक जा रहा है। ठीक है, मतलब हमारा जब तक हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन रन नहीं करेगा ये वाला वोल्टेज कम नहीं होगा। और ये वाला प्रॉब्लम क्यों होता है, एक तो हमारा ये जो फोर लेग वाला जो हमारा रेगुलेटर होता है, रेगुलेटर ख़राब हो जाएगा तो होता है, और इस पर एक 5 वोल्ट रेगुलेटर लगाया हुआ है और एक 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर लगाया हुआ है। ये 3.3 हमारा आईसी को ऑन करने के लिए वोल्टेज दिया जाता है और यही वोल्टेज हमारा पावर सेक्शन रिलीज होके हमारा ये वाला जो ऑप्टो कपलर पे हमारा वोल्टेज रिलीज करता है, तो हमारा वोल्टेज बढ़ जाता है पावर सेक्शन का। और वही पावर सेक्शन का जो स्टैंड बाय जो वोल्टेज होता है वो स्टैंड बाय रिलीज होने के बाद हमारा इस पे जो 3.3 आना चाहिए वो 3.3 आ जाता है, और 3.3 आने के बाद इस पे 9 वोल्ट आउटपुट होना शुरू हो जाता है। और आउटपुट होने के बाद इस पे एक रेजिस्टेंस लगा के एक रेगुलेटर लगाया हुआ है, ये हमारा 5 वोल्ट का रेगुलेटर है। ये 5 वोल्ट पे जब तक इनपुट पे वोल्टेज नहीं मिलेगा 7 से 8 तक तो हमारा 5 वोल्ट रिलीज नहीं हो रिलीज नहीं होगा। और रिलीज नहीं होने के कारण ही हमारा मेन आईसी जो है, मेन आईसी पे ये जो लास्ट वाला 3 पिन है देखिए, इस पे हमारा 5 वोल्ट 8 वोल्ट मिलेगा। ये जो लास्ट वाला पिन है इस पे एक छोड़ के दूसरा नंबर 5 वोल्ट होता है, तीसरा नंबर हमारा 8 वोल्ट होता है। ये 5 वोल्ट 8 वोल्ट जब तक स्टैंड नहीं रहेगा तो हमारा आउटपुट ईएचटी भी नहीं बनेगा, और आउटपुट हॉरिजॉन्टल सेक्शन नहीं बनेगा तो हमारा ईएचटी भी नहीं ऑन होगा। इसीलिए मैं फिर से एक बार बंद कर देता हूँ। बंद कर देने के बाद मैं फिर से ऑन करने के बाद इसको स्टैंड बाय से रिलीज करूँगा। उससे पहले ये वाला जो वोल्टेज देखिए, ये जो हमारा 5 वोल्ट 8 वोल्ट होता है, ये वाला 5 वोल्ट का वोल्टेज देखिए 0 आ रहा है, और ये वाला 8 वोल्ट का ये भी जीरो है। लेकिन मैं जब स्टैंड बाई से रिलीज करता हूँ, रिलीज करने के संग साथ साथ हमारा इस पर फाइव वोल्ट आ जाता है और साथ साथ ये वाला एट वोल्ट भी मिल जाता है। देखिए दूसरा दो, दो वोल्ट भी मिल जाता है। मतलब दो वोल्ट जब तक हमारा स्टैंड हो जाएगा तो हमारा सिस्टम भी ओके हो जाएगा, लेकिन ये स्टैंड नहीं है। ये हमारा जो स्टैंड बाई हो जाता है, स्टैंड बाई होने के बाद ये वाला वोल्टेज भी बंद हो जाता है। इसीलिए जो मेन आईसी है, मेन आईसी कभी-कभी ख़राब हो जाता है। लेकिन मैं पूरी तरह से पूरा सिस्टम को चेक करने के बाद ये वाला वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि हमारा ये वाला रेगुलेटर भी ख़राब नहीं है, ये वाला जो थ्री लेग का जो रेगुलेटर फाइव वोल्ट का वो भी नहीं ख़राब है, और थ्री पॉइंट थ्री सही है, नहीं तो वोल्टेज नहीं बनता। और उसके बाद ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल जो आउटपुट कॉयल होता है ये भी सही है। ये वाला रेगु जो ट्रांजिस्टर दिया गया है फ्लिप करने के लिए वो वाला ट्रांजिस्टर भी सही है, आउटपुट ट्रांजिस्टर भी सही है, और हमारा ई एच टी भी सही है। लेकिन हमारा इस वाला प्रॉब्लम क्यों दे रहा है? और एक चीज़ दिखा देता हूँ, जब मैं टीवी को बंद करता हूँ, बंद करने के बाद ऑन करने के बाद ये जो हमारा 180 वोल्ट बनना चाहिए, 180 वोल्ट नहीं बन रहा है, थोड़ा सा भी नहीं बन रहा है, क्योंकि ई एच टी पे सिंक नहीं पहुंच रहा है, फ्लिप नहीं पहुंच रहा है। और फ्लिप क्यों नहीं पहुंच रहा है? हमारा मेन आईसी स्टैंड बाई कर दे रहा है। और स्टैंड बाई को सिक्योर करने के लिए आप लोगों को धीरे से ये चीज़ देखना चाहिए, नहीं तो पता नहीं चलेगा। दोस्तों एक चीज़ दिखा देता हूँ, तीन, तीन चीज़ दिखा, तीन चीज़ दिखाऊंगा तो पता चल जाएगा कहाँ कहाँ पे प्रॉब्लम होता है। एक तो दोस्तों ये जो हमारा वोल्टेज का पिन है, ये फाइव वोल्ट का पिन है जो ई एच टी आउट करता है। इस पर वोल्टेज चेक करेंगे तो पता चल जाएगा ये कितना का वोल्टेज का, फाइव वोल्ट का ही पिन है। ये फाइव वोल्ट जब तक हमारा हॉरिजॉन्टल आउट जो पिन पे नहीं पहुंचेगा तो इस वाला प्रॉब्लम देगा। और दूसरा जो ये वाला ग्राउंड के साथ जो रेजिस्टेंस है, ये वाला रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस काट जाएगा तो ये वाला प्रॉब्लम देगा। और ये जो वोल्टेज का पिन है, ये पिन भी हमारा जो आउट हो जाएगा तो इस वाला प्रॉब्लम देगा। इसीलिए इसका वोल्टेज चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि फाइव वोल्ट तो नहीं बन रहा है। फाइव वोल्ट बनने के लिए फिर से टीवी को बंद करना पड़ेगा, और बंद करने के बाद फिर से टीवी को स्टार्टिंग करेंगे, और स्टार्टिंग करने के बाद इसको स्टैंड बाई से रिलीज करने के बाद इस पर वोल्टेज चेक करेंगे। देखिए फोर पॉइंट टू आ रहा है, फोर पॉइंट थ्री है, मतलब ये वाला रेजिस्टेंट हमारा वोल्टेज पहुंचा रहा है। पहुंचाने के बाद ये सिस्टम फिर भी नहीं ऑन हो रहा है। और एक वोल्टेज दिखा देता हूँ जो हमारा इस वाला फाइव वोल्ट जो ये वाला रेजिस्टेंट पे लगा, मिलेगा, वो हॉरिजॉन्टल आउट जो पिन है उसी पिन पे ये वाला फाइव वोल्ट मिलेगा और इस पे भी फाइव वोल्ट मिलना चाहिए। मैं फिर से बंद कर देता हूँ, बंद करने का फिर से चालू करता हूँ और चालू करने के बाद फिर से स्टैंड बाई से रिलीज करने के बाद इस पे हमारा फाइव वोल्ट मिलना चाहिए। देखिए फोर पॉइंट नाइन, मतलब हमारा हॉरिजॉन्टल आउट पे फाइव फोर पॉइंट नाइन मिल रहा है, मतलब ये वाला रेजिस्टेंस भी सही है। और एक चीज़ दिखा देता हूँ दोस्तों, ये जो वोल्टेज का वोल्टेज तो पहुँच रहा है, लेकिन ग्राउंड के साथ जो रेजिस्टेंट है ये थर्टी थ्री के का और थर्टी नाइन तक होता है रेजिस्टेंस। ये रेजिस्टेंस, दोनों रेजिस्टेंस का एक भी रेजिस्टेंस खराब हो जाएगा तो इस वाला प्रॉब्लम देगा। इसीलिए दोस्तों क्या हुआ, ये एक एक करके रेजिस्टेंस को चेक करना है। मैंने ये वाला रेजिस्टेंस को चेक किया तो सही था, लेकिन दूसरा वाला रेजिस्टेंस चेक किया वो भी सही था, लेकिन तीसरा वाला जो रेजिस्टेंस होता है वो रेजिस्टेंस को चेक किया तो रेजिस्टेंस खराब निकला, क्योंकि ये रेजिस्टेंस का वैल्यू शो नहीं कर रहा है। और मैं जब चेक किया तो ये वाला वैल्यू आउट हो गया था, लेकिन ये थ्री पॉइंट थ्री सॉरी दोस्तों थर्टी थ्री के का जो रेजिस्टेंस है ये थर्टी थ्री के का रेजिस्टेंस ओके है। ये वाला थर्टी थ्री का जो रेजिस्टेंस दिया गया है ये रेजिस्टेंस हमारा काट गया है, ख़राब हो चुका है, इसीलिए ही ये वाला आईसी हमारा काम नहीं कर रहा है। स्टार्टिंग तो करने, करने का कोशिश करता है लेकिन स्टार्टिंग नहीं कर पा रहा है। इसीलिए क्या करेंगे, इस एक थर्टी थ्री के का रेजिस्टेंस लेंगे और रेजिस्टेंस लेने के बाद ये वाला जो ग्राउंड के साथ कनेक्टेड है ये वाला रेजिस्टेंस के ऊपर से ही कनेक्ट कर देता हूँ। देखिए मेरे पास थर्टी थ्री का रेजिस्टेंस नहीं है, थर्टी थ्री के ये वाला रेजिस्टेंस नहीं है, लेकिन ये हमारा थर्टी एट के का है, इसीलिए इसको ही कनेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों मैंने एक रेजिस्टेंस लिया और रेजिस्टेंस लेके इस पर ऊपर साइड से ही कनेक्ट कर दिया। और कनेक्ट करने के बाद रेजिस्टेंस का नंबर भी बता देता हूँ, जो आर फाइव जीरो एट का जो रजिस्टर होता है फाइव जीरो एट ये वाला रजिस्टेंस हमारा ख़राब हो चुका था। और इसको फिर से मैं टीवी को पावर दूंगा और पावर देने के बाद मैं स्टैंड बाय से रिलीज करूंगा। रिलीज करने के बाद देखिए हमारा लैम्प जैसा जल रहा था ऐसे ही जल रहा है और हमारा ई एच टी भी बनना शुरू हो गया है। और मैं इसका वोल्टेज चेक करूंगा। देखिए जो हमारा इनपुट वोल्टेज होता है वो वोल्टेज को चेक कर लेते हैं। देखिए टेन वोल्ट टेन पॉइंट सेवन और जो आउटपुट नाइन वोल्ट होता है वो नाइन वोल्ट बन रहा है। उसके बाद हमारा फाइव वोल्ट पे जो रेगुलेटर पे हमारा सेवन पॉइंट फाइव मिलता है और फाइव वोल्ट रिलीज होता है, मतलब हमारा रेगुलेटर स्टैंड वोल्टेज स्टैंड हो गया है। और उसके बाद दिखा देता हूँ जो हमारा मेन आईसी पे फाइव वोल्ट और एट वोल्ट मिलता है। देखिए इस पे फाइव वोल्ट मिलेगा, देखिए फाइव फोर पॉइंट नाइन और उसके साथ ही हमारा एट वोल्ट मिलेगा। देखिए एट वोल्ट भी मिल रहा है। मतलब दोस्तों क्या हुआ, हमारा दोनों वोल्टेज आने के बाद हमारा हॉरिजॉन्टल सिंक ऑन हो गया है। ऑन होने के बाद हमारा ई एस टी कॉयल भी ऑन हो गया है। इसका जो वोल्टेज हमारा ज़्यादा हो गया था 99 वोल्ट, ये वाला वोल्टेज पॉइंट पे, वो देखिए 35 फोर वोल्ट तक आ गया है। 34 से हमारा 50 तक होता है। और ये वाला वोल्टेज सही हो जाने के बाद इस वाला पॉइंट पे देखेंगे जो हमारा ई एस टी ऑन हुआ कि नहीं। ई एस टी ऑन हो जाएगा तो हमारा 14 वोल्ट प्लस और 14 वोल्ट माइनस भी बनना शुरू हो जाएगा। देखिए जैसे हमारा 14 वोल्ट प्लस ये वाला पॉइंट पे मिलेगा, ये वाला पॉइंट पे देखिए 14.3 मिल रहा है। और 14 वोल्ट माइनस को चेक करेंगे इस वाला पॉइंट पे, देखिए 14.3 मिल रहा है माइनस पे, मतलब हमारा ई एस टी ऑन हो गया है। और जो हमारा 180 वोल्ट का पॉइंट है उस पर चेक करेंगे, देखिए ये जो हमारा थोड़ा सा भी वोल्टेज नहीं था इस पे वोल्टेज आ गया है 93, लेकिन इस पे 180 तक वोल्टेज बनना चाहिए, 200 तक वोल्टेज आना चाहिए, लेकिन इस पे 93 बन रहा है। क्यों 93 बन रहा है वो देखने के लिए मैं चेक करूंगा। एक तो हमारा इस पे 200 वोल्ट का पॉइंट पे जो 180 लिखा हुआ है उस पे वोल्टेज पे हमारा डायोड सही है, नहीं तो इस वाला वोल्टेज थोड़ा सा भी नहीं बनता, लेकिन ये वाला कैपेसिटर शायद ख़राब हो चुका है, इसलिए कैपेसिटर को चेंज कर देंगे। तो चेंज कर देने से पता चल जाएगा हमारा सिस्टम पे जो वोल्टेज मिसिंग है वो वाला वोल्टेज आता है कि नहीं। ठीक है, मैं कैपेसिटर लगा लेता हूँ। सॉरी दोस्तों, एक चीज़ बताना भूल गया, हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन पे जब ये कॉयल का कॉयल नहीं कनेक्ट होगा तो हमारा ये वाला ई एच टी कॉयल का जो वोल्टेज होता है वो वोल्टेज थोड़ा सा, ये जो 180 का वोल्टेज है वो वोल्टेज नहीं बढ़ेगा। इसीलिए जब मैं नया वाला कैपेसिटर लगाया तो इस पर भी वही 94 वोल्टेज दिख रहा है। तो वो छोड़िए, वो वाला प्रॉब्लम हमारा नहीं था। आज का जो प्रॉब्लम था वो हमारा एल जी वाला प्रॉब्लम, एल जी पी सी बी पे 3 टाइम ब्लिंकिंग का प्रॉब्लम था। वो वाला प्रॉब्लम चेक किया तो हमारा पावर सेक्शन का सभी वोल्टेज ओके था, लेकिन फिर से हमारा स्टैंड बाई हो जाता है, इसीलिए वोल्टेज ड्रॉप हो जाता था। फिर भी मैंने क्या क्या चेक किया, पहले तो चेक किया हमारा रेगुलेटर सेक्शन, उसके बाद चेक किया तो हमारा आउटपुट सेक्शन, और उसके बाद चेक किया तो हमारा E H T E H T जो आउट, ई एच आउट जो होता है, एच आउट जो होता है वो वाला रेजिस्टेंस, और हमारा जो फ्लिप देता है वो वाला यही वाला पॉइंट है जो ई एच टी ऑन वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट पे जो वोल्टेज जाता है वो वाला वोल्टेज का रेजिस्टेंस चेक किया, और ग्राउंड से जो कनेक्टेड होता है वो वाला रेजिस्टेंस चेक किया। तो ग्राउंड वाला रेजिस्टेंस हमारा ख़राब निकला, तो मैंने 33 के का जगह के पे मैं 38 के के एट के रेजिस्टेंस लगाने के बाद हमारा सिस्टम जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।